आज मैं आपके लिए एक ऐसी मूंग दाल की रेसिपी लेके आई हूँ जिसे ना तो भिगोना होगा ना ही फ्राई करना होगा और ये रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पर ज़रूरत होगी आधा कप मूंग की दाल। तो इसे डाल देते हैं एक बाउल में और इसे अच्छे से पानी से धो लेते हैं। तो दाल को हमें यहाँ पर वॉश करना है, इसे भिगोकर बिल्कुल भी नहीं रखना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने दाल को अच्छे से धो लिया है, अब इसका पानी अलग कर लेंगे। अब दाल को डाल देंगे एक छलनी के अंदर, जो भी इसमें एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। और कुछ देर के लिए इसको ऐसे ही रहने देंगे क्योंकि हमें इसमें पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अब मैंने यहाँ पर लिया है एक मिक्सी का जार और जार में डाल देते हैं ये सारी दाल और ढककर बंद करके इसको पीस लेंगे। दाल में पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है और इसको अच्छे से पीस लेना है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको यहाँ पर थोड़ा सा दरदरा रखा है, यानी कि आप जब इसको छू के देखेंगे ना, जैसे मोटा रवा होता है वैसा ये आपको लगेगा। तो चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं एक कप गर्म पानी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
जैसे कि
मैंने यहाँ पे आधा कप मूंग की दाल ली थी, तो यहाँ पे एक कप पानी का यूज़ करना है। अब इसे 10 मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे ताकि ये बढ़िया से सेट हो जाए। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि कुछ देर बाद दाल हमारी बढ़िया से फूल गई है और जो हमने गर्म पानी डाला था ना, वो इसने सारा सोख कर लिया है। अब हम इसको डाल देते हैं किसी बड़े बर्तन में। अब इसे चम्मच से अच्छे से फैला देते हैं ताकि यह ठंडी हो जाए। ठंडी होने के बाद इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो अब हम इसमें आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और करी पत्ता और बारीक कटी हुई हरी मिर्च, दो चम्मच दही और दो चम्मच तेल और नमक डालेंगे और धनिया की पत्ती डाल देंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस समय पर हमें ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम इसे आगे और भी चटपटा बनाएंगे। तो चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं आधा कप सूजी। सूजी और दाल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप यहाँ पर मोटी या बारीक कोई सी भी सूजी का यूज़ कर सकते हो। अब हमें इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसे साइड में रख देते हैं। तो अब मैंने यहाँ पर लिया ये स्टीमर वाली प्लेट। अब इस पर तेल लगा के अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं। तो चलिए मैंने अब गैस पर एक कढ़ाई रखी है। अब कढ़ाई के अंदर डाल देते हैं एक गिलास पानी। अब पानी को बढ़िया से गर्म होने देते हैं और गैस का फ्लेम मीडियम कर देते हैं। अब हम इसके अंदर डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और इसी के साथ ही मैं डालूंगी इसमें इनो पाउडर ताकि जो हमारा नाश्ता है ना अंदर से खिला खिला बने। और इसे भी मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो चलिए अब बारी है इसको शेप देने की। अपने हाथों को थोड़ा सा तेल लेके चिकना कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं इस तरह से इसको शेप दे रही हूँ। जिस तरह से हम medu vada बनाते हैं ना, बस उसी तरह से हमें शेप देकर इसे तैयार करना है।
तो यहाँ पर देखिए मैंने इनको शेप देकर तैयार कर लिया है। तो अब बारी है इसको स्टीम करने की। पानी भी यहाँ पर बढ़िया से गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें ये प्लेट रख देते हैं। अब हम गैस की फ्लेम मीडियम कर देते हैं और 10 से 12 मिनट के लिए इसको स्टीम होने देते हैं। 12 मिनट बाद आप देख सकते हैं ना ये कितने बढ़िया से फूले हैं। अब गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे बाहर निकाल देते हैं और ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। और ठंडा होने के बाद ये अपने आप ही बाहर निकल जाते हैं। तो चलिए जब तक ये पूरी तरह से ठंडे हो रहे हैं तो अब एक काम और कर लेते हैं। अब गैस पर रखेंगे कढ़ाई। अब एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे और तेल गर्म होने के बाद इसमें आधा चम्मच राई डालेंगे और राई के चटकने पर हम इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च और दो चम्मच नारियल का बुरादा और एक चम्मच सफ़ेद तिल और इसके साथ ही एक चम्मच पाव भाजी मसाला और एक चम्मच मोटी कुटी हुई लाल मिर्च। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें अच्छे कलर के लिए डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब हम इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे पानी और पानी डालेंगे आधा कप, ताकि ये सब चीज़ें बढ़िया से फ्राई हो जाए। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, चटपटा सा मसाला बिल्कुल बन कर के तैयार है। और जब ये पूरी तरह से मसाला फ्राई हो जाए, तब हम इसमें डालेंगे ये नाश्ता। नाश्ता डालने के बाद अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं बारीक कटी हुई धनिया पत्ती और गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और साथ ही आधा नींबू का रस इसमें डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, आपसे एक मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी ये मूंग की दाल की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये नाश्ता काफ़ी टेस्टी बनता है और अभी काफ़ी गर्मी हो रही है। अगर आप गर्मी के दिनों में तला हुआ खाना पसंद नहीं करते हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें।